बिहार बोर्ड के इंटर के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बड़ी खबर, इंटरमीडिएट का रिजल्ट दोबारा होगा जारी। दोबारा सभी स्टूडेंट्स को मौका मिला है, सभी स्टूडेंट्स को। जी हाँ, जितने भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बताना चाहूँगा कि सभी स्टूडेंट्स जो हैं परीक्षा देकर दोबारा रिजल्ट को हासिल कर सकते हैं। जितने भी विद्यार्थी जो फेल हुए हैं, ठीक है, आज के इस वीडियो में सभी जानकारी आपको लाइव प्रूफ मिलेगा। चैनल पर न्यू यूजर हो तो सब्सक्राइब कर लो, नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का ऑप्शन दिख रहा होगा, क्लिक कर दो, क्योंकि यहाँ पर लाखों छात्रों का जमकर हंगामा मच रहा है। बात करेंगे बोर्ड अध्यक्ष और शिक्षा मंत्री की, तो दोस्तों बोर्ड अध्यक्ष और शिक्षा मंत्री एजुकेशन मिनिस्टर ने भी लाइव प्रूफ आकर यहां पर मैं प्रेस कॉन्फ्रेंसिंग में छात्रों के हित में बात की है। चलिए आज की इस वीडियो में सारी जानकारी लाइव प्रूफ देंगे और सारी इन्फॉर्मेशन अपडेट भी अपडेट आपको बताएंगे। दोस्तों पूरे देश में बिहार बोर्ड एकमात्र एकमात्र ऐसा बोर्ड है जो सबसे पहले इंटर के नतीजे जारी किया है। आपको बता दें कि कोरोना काल में भी पूरे देश में सबसे पहले इंटर की परीक्षा का आयोजन करने वाला एकमात्र बिहार बोर्ड ही ऐसा है। जी हाँ, जल्दबाजी में रिजल्ट जारी करने को दौरान बहुत ही ज़्यादा छात्र एवं छात्राओं का अंक में गलतियां हुई है। लाखों छात्र एवं छात्राएं अपने परिणाम से असंतुष्ट हैं। ऐसे में लगातार मांग की जा रही है दोबारा रिजल्ट जारी करने को लेकर। इस विषय में बिहार बोर्ड ने क्या बताया, चलिए जान लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा सबसे पहले कि सोलह मार्च को तीन बजे रिजल्ट जो है प्रकाशित किया गया था। जी हाँ, यहाँ पर सभी स्टूडेंट्स को जो है कंपार्टमेंटल, जी हाँ कंपार्टमेंटल परीक्षा, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि सुपर मेंटली जिसे कहते हैं सुपर मेंटली, सभी सुपर मेंटली के लिए मौका मिल रहा है सभी स्टूडेंट्स को। दोस्तों अगर आपके एक या दो विषय में क्रैश लग गया है, ध्यान से सुनिएगा, सबसे पहले मैं आपको फिर से बोलना चाहूँगा, सुपर मेंटली यानी कंपार्टमेंटल का मतलब ये होता है कि आप दोबारा से परीक्षा दे सकते हैं। अगर आपके एक या दो विषय में क्रैश लग गया है तो उस विषय के लिए आवेदन करके आप लोग दोबारा परीक्षा दे सकते हैं। आवेदन आपको अपने स्कूल और कॉलेज के माध्यम से करना होगा। जी हाँ, प्रधानाध्यापक का सिग्नेचर लगेगा तब जाकर आप आवेदन कर सकते हैं कंपार्टमेंटल के लिए। दोस्तों आप लोग एक बार स्कूल कॉलेज से जरूर संपर्क करें। बात करेंगे स्क्रूटनी के लिए। स्क्रूटनी के लिए अगर आप लोग ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हो तो स्क्रूटनी का मतलब यह होता है कि आप जिस विषय में आपको लगता है कि मेरा ये सब्जेक्ट सही से चेक नहीं हुआ है, मैथ चेक नहीं हुआ है, केमिस्ट्री बायो या कुछ भी कोई भी आपका सब्जेक्ट है, अगर आपको लगता है कि चेक नहीं हुआ है, हिंदी में है, इंग्लिश में है, जो भी, तो आप दोबारा से उस सब्जेक्ट के लिए ऑनलाइन आवेदन करके आप दोबारा से उसे रीचेकिंग करवा सकते हैं, यानी चेक करवा सकते हैं। प्रत्येक सब्जेक्ट का सत्तर रुपये लगेगा, आपको भी मालूम है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये सबसे बड़ी बात तो यह है कि बिहार बोर्ड जो है सभी स्टूडेंट्स को ये मौका दे रही है, ठीक है, स्क्रूटनी के लिए भी और कंपार्टमेंटल के लिए भी। कंपार्टमेंटल का मतलब कि एक दो विषय में क्रैश लग गया है तो अब दोबारा से उसको आवेदन कर परीक्षा दे सकते हैं, परीक्षा होगा आप सभी स्टूडेंट्स का, ठीक है। तो दोस्तों ये सबसे बड़ी बात है और वीडियो को अपने अपने दोस्तों को शेयर करें। बात करें जहाँ तक रिजल्ट की, तो दोबारा आप लोगों का रिजल्ट जो है इंटरमीडिएट के छात्रों का जारी किया जाएगा, ठीक है। जो छात्र आवेदन करेंगे, परीक्षा देंगे, उनका दोबारा रिजल्ट जारी होगा।
स्कूल के माध्यम से, ठीक है, स्कूल के माध्यम से आपको जो है मार्कशीट मिलेगा। बात कर लेते हैं जो स्क्रूटनी के लिए जो आवेदन करेंगे उनको भी स्कूल से ही मिलेगा मार्कशीट, ठीक है, रिजल्ट। तो सभी स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा, बहुत सारे छात्र पूछ रहे थे कि सर स्क्रूटनी के लिए आवेदन करने के बाद हमारा रिजल्ट कब आता है। तो दोस्तों स्क्रूटनी जैसे कि मान लीजिए स्क्रूटनी के लिए जैसे आपने आवेदन कर दिया उसके एक सप्ताह यानी सात दिन के भीतर जो है रिजल्ट जो है जारी हो जाएगा, ठीक है, सात दिन के भीतर भीतर जो है रिजल्ट आप लोगों का प्रकाशित कर दिया जाता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको यहीं तक, और वीडियो को अपने अपने दोस्तों को शेयर करें। अगर आप लोगों को किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम है, किसी भी तरह की कोई भी जानकारी पूछना चाहते हैं तो नीचे मैसेज कर दीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर मैं बात करूंगा, अभी तक हमारी इस वेबसाइट को ज्वाइन नहीं किए हैं तो टारगेट कोर्स डॉट इन को ज्वाइन करें। आने वाली सभी नोटिफिकेशन इसी तरह अपडेट भी अपडेट मिलता रहेगा आपको सबसे पहले। तो चैनल को ज्वाइन करने के साथ साथ ध्यान रखें, टेलीग्राम ग्रुप को नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है टेलीग्राम ग्रुप का। आने वाली सभी नोटिफिकेशन टेलीग्राम ग्रुप में डाला जाता है सबसे पहले। तो चलिए धन्यवाद, नेक्स्ट वीडियो लेकर आएंगे न्यू नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद, जय वंदे मातरम।